मुख्री मिलने जा ली थी सरकार को अपने कदम पीशे हैं थांक यू तो मच कंगना जी इस मंच पे आने के लिए जोरदार ठैलियों के साथ अभिनेंदन करिए अभिनेत्री मेंबर आफ पार्लिमेंट कंगना रनाउथ जी का बहुत बहुत धन्यवाद हमेश्ची तो कंगना जी यह जो नया परिचेक लगता कैसा है आपको सांसरत कंगना रनाउथ थोड़ा तो गवबीर है यह मानने वाली बात है कि मेरे लिए काफी गवबीर है और मैं हमेशा सोचती हूँ कि यह एक ऐसा दाइत्तो है जो जैसे आप एक्टिंग करके कभी सोच भी सकते हैं कि अच्छी एक्टिंग कर लेते हैं या आज का काम हो गया या अच्छा हो गया लेकिन ये ऐसा काम है जो खतम ही नहीं होता है जितने आप कर लो उतना कम है जितने लोग है उतने ही काम है उतनी ही अप एक्षाएं है और खास कि आप कभी ऐसा नहीं सोच सकते कि you know I am good enough. In this job you never feel that you are good enough. So I am trying to cope. देखिये, चाहे मनिकर्णना का हो, चाहे अमजंसी हो, जहां कंगना रनौत होती है, वहाँ विवाद हो जाता है. अब यह कॉंट्रवर्सी जो है, वह आपका पीछा क्यों नहीं छोडती है? देखिये, अमिश जी, मैंने तो यह जो इस चीज का यही निशकर्ष निकाला है, कि अगर आप फूल पत्तों के आसपास उचलते रहना चाते हैं, नाशते रहना चाते हैं पार्क में, गार्डन में, तो आपको किसी को आपके साथ कोई दिक्कत नहीं होगी. अगर वही महिलाओं के दो मिनिट के रोल आप करेंगी, तो आप बहुत ही प्यारी और बहुत ही अच्छी लड़की होंगी, आइटम नंबर करेंगी, जैसे जो आपको जो लोग चाहते हैं वैसे करेंगी तो ठीक है. लेकिन कहीं अगर आपने उन सब चीजों से निकल कर ये कहा कि नहीं, मुझे भी एक पूरा एक लीड रोल करना है और ऐसा मुझे कुछ काम करना है, जो ना कि सिर्फ हमारे मनुरंजन का ही एक साधन बढ़ने, जबकि हमारे देश को भी एक अपने इतिहास को लेकर रेकिन नहीं मत्ला करते है पना होलोगों गे ठीहरास, है मेरी बहु का पूरा ओकैकनी को होलोगो को है ओक्यूओजन खांपare देशन कोम पूरा स्टेफिक्वोगन कभी देखे की घूड़ेग का अपना है पहली उत्ता है्नाश का इंशन को और झाने को लेकिन बादोगों अब मुद्धे भी तेशी करने दीजी, अब बात सिर्फ दो ही एक ही चीज पर आ जाती है, कि कुछ लोग हैं, जो कहते हैं कि जो भिंडरन वाले हैं, वो एक संत है, वो एक महान करंतिकारी है, और वो एक एक लीडर है, और एक धर्मात्मा है, तो अब उन लोगों ने जो है, कहीं न कहीं डरा धमकाके, चाहे पेटिशन्स, चाहे देश को जला देने की, चाहे धमकियां हो, चाहे, अफकोर्स, मुझे भी धमकियाई हैं, तो और मेरा ये मानना है कि जैसे हमारा भारत वर्ष है, और उसी तरह से पंजाब की 99 परसेंट जो जनता है, वो यही मानती है, कि जो ये होम मिनिस्ट्री ने नहीं, बहुत पहले जो सरकारती उन लोगों ने वकाइदा जो है खालिस्तानियों को टेरिस्ट घोशित किया गया है, और ये कोई संत नहीं होता है, जो एके 47 के साथ में मंदिर में छुपके बैठा होता है, और आप मुझे कह रहे हैं कि वो अटेक किया, उनके पास ऐसे ऐसे मशीन गंज थे, ऐसे ऐसे वेपन थे, जो सिर्फ और सिर्फ अमेरिकन को ही, अमेरिकन आर्मी को ही हासिल थे, हमारी आर्मी के पास भी नहीं थे, ऐसा क्या दर्शा है आपने फिल्म के अंदर, जिसको लेकर SGPC को भी आपती है, आपको रे भारतवर्ष की जनता, पंजाब की 99 परतिशत जनता, मुझे नहीं लगता बिंडरन वाले को जो है, वो एक संत मानती है, वो अतंकी है, और अगर वो अतंकी है, तो मेरी फिल्म आनी चाहिए, आप बहुत सबस्ट बोलती है, आपको रेप की भी धमकी मिली तो क्या आपको आपके परिवार नहीं बुला, इस टॉपिक पर फिल्म बनाने की क्या ज़ुरुत थी, आप भी फिल्म बना सकती थी एक ऐसी, मतलब मैं, कोई गुड न्यूज, बैड न्यूज, जो भी कई जारी की फिल्मे आती हैं अज़कर, उस तरह की, देखे करने को तो फिर हम ऐसा अगर हम बिल्कुल बच बच के अगर जिंदगी में हमेशा ही निकलते रहे, तो हम कब तक बचेंगे, मेरी ये सोच नहीं है, और वाकरी में, हमेश जी मैंने कभी ये नहीं सोचा था, कि मुझे लगा था और किसी समुदाय को कोई आपत्ती हो सकती है, किसी पार्टी को ले कि मुझे परतारित किया जाएगा, मुझे शोचित किया जाएगा, मेरी फिल्म को जो है, इट इस सो इंबारिसिंग फो मी, तीन कट लगे हैं, दस बदलाफ करने पड़े हैं, जी, और उसके साथ ही हमें कितना नुकसान हो गया, फिल्म चार दिन पहले, रिलीज के चार दि पहले जो है, बैन कर दी जाती है, तो I think ये एक तरह से मैं कहूंगी कि लोग तंतर में जो है, बड़ा बीजेपी की सांसद है, जिनकी सरकार है, देखे, अमीची आप उसमें नमक मिर्च लगा के जादा बता रहे हैं, लेकिन वास्तविक्ता यही है कि in the larger of scheme of things, अब मैं आ of the nation, security of the people of the nation, कोई भी एक व्यक्ति विशेश, कोई भी माइने नहीं रखता है, और कासकर फिल्म की तो कोई हैसित ही नहीं है, नेशन फरस्ट, नेशन फरस्ट है, हर पार्टी के लिए नेशन फरस्ट होना चाहिए, और अगर आज हम भारतिय जनता पार्टी की इतनी इज करते हैं, इसलिए क्योंकि उनके लिए नेशन फरस्ट है, तो हर एक अगर एक भी, मैं तो ये कहूंगी, अगर एक भी थेटर में कुछ किसी को कोई आपत्ती हो जाती है, या किसी को कुछ किसी तरह से डरा दिया जाता है, तो हमें वाकरी में बुरा लगेगा, इसलिए हम हैं, कि ये सरकार की जो है, पूरी सपोर्ट के साथ, ये फिल्म आइए, कि पंजाब में बैं कर सकते हैं इस फिल्म को, खबरे इस तरह की आ रही हैं, ने वहां तो कहर कुछ लोग इस तरह के घिनोने पर दर्शन कर रहे हैं, मेरे पुतले जला रहे हैं, किसी तरह की मुझे जो है, वो बाते और लोगों को भड़का रहे हैं, तो मेरा ये, लेकिन मैं पंजाब के बहुत नजदीक, मैं हिमाचल परदेश में रहती हूँ, और मेरा ये मानना है कि जादातर, 99% जो पंजाबी है, और कितने ही जो हमारी सरहदों पर भी, हमारी सब, वो लोग और 814, जिसमें आतंकियों के नाम बदल दिये जाते हैं, उसके ओपर कोई कट नहीं लगता, फिर उसकी शिकायत होती है, तब उस पे कुछ सवाल पूछे जाते हैं, क्या आपको लगता है, डबल स्टैंडर्ड है, आज, जिस मुकाम पर हम हैं, टेक्नॉलजी के साथ, I think sensor, to be honest एक एक रिडंडेंट बॉडी बनके रह गया है, और इस बात को मैंने जो पिछला पालिमेंट सेशन हुआ था, उसमें भी उठाया था, कि जिस तरह की चीजें OTT पे दिखाई जा रही है, यूटूब पे बच्चों को एक्सेस है, मतलब हमें डर लगता है, कोई बच्चा कुछ कार्टूनी देख रहा है, कब स्लाइड करके क्या आ जाए, आप सोच भी ने सकते, जिस जिस चीज का एकसेस है, और सिर्फ पैसा देके आप कोई भी चैनल का एकसेस कर सते हैं, तो यह बहुत ही चिंता का विशह है, और हम लोग इतना जूचते हैं सेंसर के साथ, यह आपने ब्लड क्यों दिखाया, यह आपने कट क्यों दिखाया, यह जैसे आपने सुना, हमें इतने कट्स जो है, वो कहा है करने के लिए, तो मुझे तो लगता है कि वी निद टू री थिंक, और सबसे जादा किसी को सैंसर्शिप की जूरत है, तो वो है OTT प्लाट प्लाट तो नहीं है, कर हम एक वहां पर बैठते हैं, और आपका एक प्रोसेस होता है, आपको मंतरालय में प्राव्स्टों दालने होते हैं, आपका जीरो आयूर होता है, यह 377 अर होता है, उसमें आपके व्योच्छिन को द करता है इसको लेके मैंने बहुत चकर बिकाटे और अभी तक तो कहर इस पे कोई तवज्जो नहीं दिया गया है विकर्स जैसा कि आप जानते हैं देश में और भी कई मामले होते हैं उस सेशन के दौरान लेकिन मेरी उमीद है कि OTT पे जितनी जल्दी हो जाए सेंसर्शिप जितना जल्दी हो जाए हमारे देश के लिए अच्छा है आप ने का कि आपने इस दौर में इंदरा गांधी को बहुत पड़ा और आपकी एक सोच में भी बदलावाया तो आपको लगता है कॉंग्रेस के नेताओं को भी आपकी फिल्म पसंदानी चाहिए तो मुझे कोई उमीद रह नी गई है अगर इन में एक थोड़ी भी इंटेग्रिटी होती और इन में थोड़ा भी हलकी भी इन में शरम होती तो मेरी फिल्म को लेकर इतनी महिलाएं इनकी नेता है या इतने सारे नेता है इन्होंने एक बार नहीं कहा कि ये लड़की को भी हक है हमने पहले भी देखा हुआ है कि कुछ फिल्में हैं, चाहे वो पदमावत हो या चाहे उर्था पंजाब हो, उन फिल्मों को लेकर जो है, वो अच्छे से रिलीज हुई वो फिल्म, चाहे वो किसी की नाक काटने की धंकी दी गई हो, किसी का गला काटने, लेकिन सरकार ने उनका पूरा संरक्शन किया और अ आप डेफिनेटली फिल्टा आप कम्प्रीटली ओन माइ ओन और इस तरह कि जब मैं भावनाएं देखती हूं और इस तरह कि मैं जब संकीन सोच देखती हूं तो मुझे क्या उमीद रह जाएगे इन लोगों से, आप खुद सोचिए जी, लेकिन ऐसा नही है कि आपको कॉं आपको कॉंटेक्स्ट आसे दो चार बाते उठाके सुना रहे हैं कि अजिफ यू यह इलिजिटमेट है और मैंने ऐसे ही कह दी उनके पीछे कोई कॉंटेक्स्ट है और लाचर कॉंटेक्स्ट यही है कि जो बॉलिवूड ने जितना इस देश का कबाड़ा किया है, इस गुटका की एड करते हैं, क्या मजबूरियां होगी इनकी कि यह गुटका की एड करके चबाते हुए आते हैं स्क्रीन पे, यह लोग जो हैं, जभी भी कोई भी एंटिनेशनल अजेंडा हो, चाहे हमारी डिप्लोमसी में, चाहे हमारी इंटरनेशनल डिप्लोमसी में, कोई जोग भी जाय लेके ये लोग खड़े हो जाते हैं और भी जब कुलहारी मारनी हो तो सबसे पहले पीट पे में और नख में प्रह nine-year-old के फंक्शन्स पे कैसा डांस कर रहे हैं आइटम नंबर्स पे क्या उसका वो ओनस लेते हैं जिस तरह की जो फिल्में बना रहे हैं और जहां पे एक फिल्मों का जो हीरो हुआ करता था जिसे हम नायक कहते थे नायक जो होता था वो खल नायक बन गया है जो एक रावन का पूर करता है, रेप करता है, अपने अंकार में आकर खून की जो वो किसी अपनी धरम के लिए या इसके लिए नहीं खड़ा हो रहा, इस थरा के तो इनके नायक हैं, तो कहने को तो बहुत कुछ है फिल्म इंडिस्ट्री के लिए और मैं हमेशा ही कहती आई हूँ, ऐसा नहीं है, ल आयुषपूर खुराना को आपने आयुषपान खुराना को चापलूस बोला, रनबीर कपूर को सीरियल स्कूर्ट चेजर बोला, देखे, आचा आप इनकी ऐसे वकालत कर रहे हैं, जैसे कि, मानिये, ये पता नहीं कहां के जो है, वो धरमात्मा हो, ये सही नहीं है, अब कर एक इंसान को यहां पर पॉइंट आउट नहीं करना चाहती हूं, लेकिन हम सब जानते हैं, ये इंडस्ट्री जो है, हवाला से लेकर, ड्रग एडिक्शन से लेकर, जब मैं पैदा भी नहीं हुई थी, जब मैं पैदा भी नहीं थी, 86 का मेरा बरत है, तब ये लोग मैं खड़ा कर सकते हैं, लेकिन आपको अपनी अंतरात्मा से ये पूछना चाहिए, कि ये लड़की को मिल क्या रहा है, ये सब करके, ये सारा अपना नुकसान करती है, ये सब को, नहीं नहीं, ये सब को अपना दुछ, आप मुझे ये टिकेट मत बोलिएगा, ठीक है, मेर मेरे को आप ये मत बोलिए कि आप इसके लिए, नहीं, मेरे जो दादा जी है, वो पर दादा जी जो है, हमारी हमारी फैमली की कॉंग्रेस की हिस्ट्री है, मेरे मेरे फादर भी कॉंग्रेस लीडर रह चुके है, और मुझे, for your kind information, गैंस्टर के बाद मुझे भी MLA की टिके offer हुई थी, कॉंग्रेस से, तो आप मुझे ये मत कहिए, कि मुझे लोगों की जो है, तो आप क्या कहना चाहरे है, कि मैं ये करती क्यों हूँ, सब लोगों से मैं दुश्मनी लेती क्यों लेती हैं, आप सबसे, हम देश के लिए लेते हैं, हम कायर नहीं है, देश के लिए पंगा लेते हैं आप, देश के लिए पंगा लेते हैं, देश के लिए बोलते हैं, अपना तो नुकसान ही किया है, आज इंडस्ट्री में जो है, सब लोग खुशी मना रहे हैं कि इसकी फिल्म नहीं हुई, इसने बड़ी अपने सब पैसे लगा कि इसने फिल्म बनाई उस इसको ये बोला, मैंने उसको वो बोला, मैं अपने नीजी स्वार्थ के लिए होता है, तो मैं इनकी इगो पैपर कर देता हूँ, बॉलिवुड में खांस के साथ काम करने के लिए एक्टरिस को लगता है कि अगर खांस के साथ मौका मिल जाए तो उससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता, बजरंगी भाईजान आपने सालमान खान के साथ छोड़ दी, जीरो फिल्म आपने शारुक खान के साथ छोड़ दी, क्य क्योंकि एक नॉर्मल सा जो फॉर्मेट होता था, आइटम, सांग करो, दो गाने करो, कॉमेडी सीन, उसमें मैं फिट नहीं होती थी, तो जब मुझे वो काम नहीं मिला, मुझे एक अलग तरीके से सफलता मिली चाहे, कुईन हो, तनुएजमन हो, मनी करने का हो, मैंने एक मह करता है, आप इस तरह के उनके ना मुझाल के क्या प्रूव करना चाह रहे है, क्या क्या कोई बड़े, वो, क्या है वो, क्या प्रूव करना चाह रहे आप, शारु खान के साथ भी, सल्मान खान के साथ भी, तो क्या है वो, क्या है वो, क्या है वो, क्या है वो, मुझे अब गता अप अपि अपनी गर करें अपन हमें जो सुषब करते हैं आपको पहे आपने हमें में उक आस्तिक्तों मिला है मेरी मेरे वखे से कल आने वाली बेटियों को भी एक ऐसा या एक महिला का बिसक्तितों होता है और आपको पता है कि यह जो hero लोग होते हैं, यह महिलाओं को कितना सोशन करते हैं, आपको पता है? डिनर पे बुलाना, मैसेज करना, घर पे आधमकना, आपको पता है, यह सब? ठीक है, आप किसी के साथ में समय बिताना चाहते हैं, आपका प्रेम परसंग है, वो एक अलग बात है, लेकिन सबसे जबादा एक्स्प्लोइटेशन जो है, वो यह हीरोज करते हैं, तो अगर एक बेटी आगे आई है और यह अपने दम पर आगे आई है, तो क्या इतना आसमा का रान किर गया, कि इनके साथ फिलम छोड़ एक उनके साथ फिलम छोड़ दी आपने ऐसे कैसे कर दिया? अब किसी मूड में निलग रहे इनके साथ आगे भी कोई फिल्म करने के? नहीं, मैं यह नहीं कह रही हूँ, कि चाहे मैंने हमेशा ही कहा है, कि चाहे वो खान हो, चाहे कुमार हो, मेरी जैसी परसनेलिटी, मुझे कभी किसी से कोई दिक्कत नहीं हुई है, और जिन से हुई है, वो सब ने देखा है, वो मुझे जेल में डालने की कोशिश की, चाहे इ जानते हैं कि हम महिलाओं की इजट नहीं करते हैं और फिल्म इंडस्ट्री भी कोई डिफरेंट नहीं है आज कॉलेज में दो चार लड़के खड़े होते हैं और महिलाए जाती है तो उनकी बाड़ी को लेकर उनके पार्ट्स को लेकर कमेंट करते ही हैं और फिल्म हीरो भी ड लड़की आई तो मतलब एक तरह से हम जानते हैं कि लड़की की बहत होता होती है वर्क प्लेस पे भी एक तो सबसे पहले कि वो दिमाग की अए लुगी और वो कि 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 करेगी सारा दिन गिगल करेगी उसको जो लड़का लेकर जाएगा अब ये लेफ्ट लेके गया तो मैं इसको राइट लेके जाएगा तो उसको देखेगा कि डिरेक्टर भी देखेगा कि she is going with the hero तो वो भी सोचेगा she is going with the hero, why she is not going with me इस तरह से महिलाओं को वहाँ पर शोशन किया अब बोलेंगे इसने ऐसा बोल दिया मैंने ऐसा बोला लेकिन आप लोग ये भी मद भूलिए जो हमारी सरोज कान इतनी सक्सेशफुल हमारी कोरियोगरफर रह चुकी है जो मेरे पैदा होने से पहले से फिल्म इंडस्ट्री में है उन्होंने कहा था कि जब उनसे पूछा था कि फिल्म इंडस्ट्री में जो है जो लड़कियों के रेप होते हैं, लड़कियों का सोशन होता है, लड़कियों का मीटू होता है, उसके बारे में आपका क्या खहना है, तो उन्होंने कहा था, कोट अनकोट, कि रेप तो करते हैं लेकिन रोटी भी देते हैं तो इतना नीचा जो है लड़कियों को वहाँ पे ट्रीट किया जाता और बिचारियों को जब रोटी मिलती है तो इनको लगता है तो क्या हुआ रेप किया तो कम से कम छोड़ तो नहीं दिया रोटी तो दी, तो ये हमारी बेटियों की महिलाओं की दुर्दशा है फिल्म इंडस्ट्री में और ऐसी फिल्म इंडस्ट्री में एक कंगना जाती है तो अगर उसने कह दिया यार कि मेरे को नहीं कनी हीरो के जैसे फिल्म तो ऐसा क्या आसमान गिर पड़ा, कि ये लड़की ने तो ऐसा किया, तो आप तो अपनी मनमानी करती हैं, आप तो किसी की सुनती नहीं हैं, आप तो साइकों हैं, आप तो ये हैं, मुझे समझ नहीं आता कि ये दोगली दुनिया जो है, तो एक तरफ तो आप कहते हैं कि महिल इस फिल्म इंडस्ट्री को भी तो मैंने इज़त दीना कम से कम महिला महिला असे शक्तिकरन की फिल्म में बनाई यहां पर मैंने डबल रोल महिलाओं का करके दिखाया जहांसे की रानी बे फिल्म बनाई आज इनके पास चार पैसी की इज़त है वह हम ही कुछ गिने चुने ल आने वाली थी जिस पर मैंने अपनी सब नीजी संपत्ति लगाई थी अब वह नहीं आई है तो संपत्ति है वह इसी काम के लिए होती है कभी कोई मुश्किल वक्त आया तो बेच दी अब उसके लिए भी मेरे को यहां पर सफाई देनी पड़ रही है ने सवाल पूचा मैंन तो चलिए एक एक चीज़ पर आपको सफाई देनी पड़ी किसानों को लेकर जो आपने बयान दिया ता आपकी पार्टी ने भी उस पर बोला उस पर जो है जो एक है बात कही थी किसान अंदोलन में जो है एक तो सबसे पहले जैसा मैं कहती हूँ कि भले लोगों का तो जमा कि गई हो तो एक भले मानस से किसी ने पूछा कि ऐसा ऐसा फामर्स तो उसने बोल दिया कि हाँ भई हुए वह वैसे हुआ और जी सब बंदू के तन गई और सब जो है एक लड़की को जो है जिन्दा जला दो जिन्दा काट दो क्या ये कल्चर है कि आप खुद सोचिए क्य हमारे देश में इस तरह का महाल होना चाहिए और पार्टी ने भी आपको कुछ भोला उसके लिए पार्टी ने बोला कि संभल के बोलना चाहिए नहीं क्या संभल के तो सभी को बोलना चाहिए मुझे ही नहीं संभल के तो सभी को बोलना चाहिए पार्टी की गाइड लाइन होती है और उन गाइडलाइन की मेरे को जो है एक लिस्ट मेली थी वो चाहे उनका जो भी stand हो मुझे यह कहा गया है कि हमारे जो पाटी के लीडर्स होते हैं उनका जो stand होता है you have to be with that stand but in no way party has told me कि जी आप किसी चीज के बारे में बात नहीं कर सकते क्या बोल नहीं उस पर भी पार्टी ने जब बोला इसको लटाडा गया इसको फटकारा गया इसको बुला के डाटा गया एक सी मुझे लगता है कि इस तरह की जो लैंग्वेज है किसी महिला के लिए यह अच्छी नहीं है जब भी एक महिला जो है कुछ करती है इंटेलिजेंट होती है यह कुछ होता है तो उसको लेकर यह काला जादू है यह चुडाल इस तरह की जो शबत और भी अगर कोई मेल यह सेबसाब का वो मावरिक है इस मुल्मिल्मिटन यह a very good orator he's very clever with his answers अगर हम लोग तो कही विट से भी कुछ बोले तो इसके पर एंगनी मुजिक लगा के oh why if if I am intentionally funny it is not it I am not smart I am you know I am then I am stupid but agar koi male jo hai wo intentionally has got wit he's got humor and he's giving clever answers so you know he's this maverick and larger than la. यह जो डबल standards है ना थीस अब बताएं आथ बताएं महिलाओं के स्थीति देश में कैसे उबरें कि गर हम अपनी डबल स्टैंडर्स जो हैं वो खीकनी करेंगे अब आपको फिल्म इंडस्ट्री के काफी लोग पसंद नहीं है, कॉंग्रेस के लोग भी पसंद नहीं है, तो क्या सिरफ बीज़ेपी के लोग अच्छे हैं? ओरेस बीज़ेशन नहीं है, कि मुझे फिल्म इंडस्ट्री के लोग पसंद नहीं है, फिल्म इंडस्ट्री में उसे बहुत सारे लोग है, जो कि.. पसंद कोन है यह बताएजिजीये पहली बार होगा यह, दो नाम तो दीजीये बहुत बहुत अच्छे अच्छे लोग फिल्म इंडस्ट्री में हैं, लेकिन आपको लगता है कि जो पर्दे पर दिखते हैं, सिर्फ वही लोग होते हैं, ऐसा नहीं है, वो तो मातर 10% काम करते हैं, 90% सेलरी जाते हैं, और बाकी सब को घड़े में डालके खुद निकल जाते तो ऐसे-इसे बहुत सारे लोग हैं, जो बहुत अच्छे हैं, बहुत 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 इनकाम हैं, लेकिन आप लोगो को इन्ट्रेस्ट्ट्र सुष्य मेडिया के थू यह सवाल है कि कंगना रनौत का बेस्ट फ्रेंड कान है फिल्म इंडस्ट्री के अन्र एक कोई ह योगी बहुत अब अनुपम जी देख लीजिए या श्रेयस जी देख लीजिए विजेंदर परसाथ गारू हो गया और ऐसे कोई लोगों की कमी नहीं है फिल्म इंडिस्ट्री में जो की यू नो एक मुझे रिस्पेक्ट देते हैं और मेरे साथ जो है वो कॉडियल है तो ऐस एसी कमी नहीं है लेकिन वही है कि कुछ लोग जिन आपको उनी में इंट्रेस्ट हैं जो की बदमाश कंपनी है और उनी के बारे में आप कोईस्टन भी पूछेंगे सारे अब चलिए अब मैं कुछ राहूल गांधी आपको फेवरेट टॉपिक उस पे सवाल पूछेता हू राहूल गांधी पर जब आप चुनाव लड़ रही थी और आपने मेरे साथ ही शाक्षातकार किया था आपने राहूल गांधी पर क्या बोला था मैं आपको सुनवा देता हूँ वो बाइट सुनते है राहूल गांधी को देखके तो मुझे सच में तरस ही आता है क्यों आता है आपको तरस मुझे मुझे बहुत बिचारे लगते हैं मैंने वो नजारा देखा था वो जाके परदान मंतरी को उनके गोद में बैटके उनको हग कर लिया और कहते मुहबबत की दुकान मुझे खोलनी है फिजा के ऐसे आंख मार दी क्या मतलब वो एक काटून ग कि आपको कार्टून लग रहे थे तब अब संसद में आपके साहथ बेठते हैं आपके विचार घुड़े बतली कितर अब तो मुझे वुषप गॉमेडि शो लगते एं पहले सुमेंदी शओ अब मुझे कार्टून लगते पूरा कॉमेड़ी शो जिस इन राहिल जी संसद आते हैं उस दिन तो मतलब हमारा वोल एंटर्टेनमेंट वाला रहता है फुल और जिस तरह लीडर अपोजिशन है बहुत बड़ी जिम्मेदारी है उनकी उपर आउल जी के लेकिन अब उनका है विक्तिक तो वैसा तो हम क्या कर सकते हैं और उनकी बाते जो है वो पूरे जयसे हम स्कूल में होता है ना स्कूल में कहतें है यहां पिछे दे पिछे यहां कि आंचे उसमें यहां को जो चिलाने लगते हैं कि मतलब उनकी आवाज नसुनने को जाए परदान मंतरी जो बोलना चाहें वो ना बोल सके और हमारे प्रदान मंत्री जो है पहले पानी का ग्लास लेते है और उनको देते है कि तुम्हारे गलेस ना सूख जाए पहले तुम लोग पानी पीलो तो इस तरह का वहां पर कॉमेटी शो चला होता है और मैं सोचती हूँ कि यह लोग लीडर ऑफ ऑपोजिशन है कि यह इनकी स्ट्राटेजी है कि कि अगर हमें प्रदान मंत्री जी के सामने कुछ स्मार्ट नहीं बोल पाए तो चिलम चिली करके जो है उसको तो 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 अब भी अगर आप उनको देखेंगे कि जिस तरह से वो वो परलोमेंट में बैठे होते हैं कितनी दे तो उनकी अखे यह ऐसे पूरी ऐसे होगे और वो एक एक तक दृष्टी से वो एक जगा देखते रहते हैं तो I don't know he just blacks out. वो concentration हो उनका यार अब मुझे नी पता मैंने कहा कि होना चाहिए drug test I don't know if he does drugs or not. और अब भी उन्होंने बाहर जा के अगर आप देखें जिस तरह से मतलब क्य मैं कहूँ एक तरह से देश की नजरों में घिर जाना. क्या-क्या उन्होंने भाहर जाके कहा के महिलाओं को जो BJP है वो महिलाओं पे शोषन करती है अत्यचार करती है और उनको KHANNA बनाने को कहती है और ज़्यादा नहीं बात करने को कहती है क्या आप सोच सकते हैं इस तरह की बाते कर रहे हैं वो जिनका कोई लॉजिक नहीं है और हमारे जो देश है उसमें सरदार पकड़ी नहीं पहन सकते, गुर्दवारा नहीं जा सकते, बाहर किसी तरीके की तो यह उनकी वोकाबिलरी है? कि महिलाउं को कहते हैं, घाना बनाओं और बात कमत करो, यह इस तरह की बाहरा है. इसका आपने जिक्र क्या उस पर बिट्टू है जो की मंत्री है आपकी सरकार में बीजबी की सरकार में उने बोला कि इस देश का कोई नंबर एक आतंकी है तो वो राहुल गांदी है यह तोड़ी कॉंट्रोवर्शल स्ट्रीट्मेंट नहीं है आप इस पर क्या रियक्ट करना अचाती हैं दिखिए उन्होंने खेर उनोंने जो कहा वो मैं बहुत पहले से कह रही हूं मैं बहुत पहले से कह रही हूं कि वो एक शक्स यूनो हम आम लोग क्या हमने भी बच्चपन में ऐसे लोग देखे है कि एक मेटाफोर के रूप में जो लड़की आपको नहीं मिले तो आप उस पर एसिड फेग दो, यूनो ऐसे भी लोग होते हैं, तो हमारा जो देश है, अगर उन्होंने नहीं चुना तो इसको बरबाद कर दो, चाहे वो नैशनल सेक्यूरिटी हो, उसकी बाते हो, अमेरिका में जाके वो कहते हैं कि आपको भारत में इंटरफेर करना चाह अगर वो इंसान में, अगर वो इंसान में, जिसने हमारी प्रदान मंतरी को, जिसको वो दादी कहते हैं, जिसने पैंतिस गोलियों से उसको चन्नी किया था, एक बुढ़ी औरत को, तो पैंतिस गोलिया चाहिए थी उसको मारने के लिए, तो एक गोली से भी मर सकती थी, वो तो उसको अगर वो कह दे के वो आतंकी थे, I'll take all my words back, मैं तो परलिमेंट नहीं जाओंगी दूसरी बार अगर वो बंदा बोल दे, he is a very dangerous person because he is stupid. Rahul Gandhi is a dangerous person, वो LOP है परलिमेंट के अंदर, आप कह रहे हैं dangerous है, क्यों? आप जहरीले भी उनको कह चुकी हैं पहले? क्योंकि जिस तरह से अब desperate, times desperate measures, जो हमने सुना हुआ है, कि he is so desperate, कि ये तो होने निवाला है, तो अब जिस तरह से जो भी है, वो हम परलिमेंट में हम साक्षाद देखते हैं, हुर्दंग मचाने लग जाते हैं वो लोग, उचलने लग जाते हैं, सामने आ जाते हैं, राक्ष नहीं करने देते हैं, तो क्या लगता है आपको ये क्या है, कभी पारलिमेंट में राहुल जी के साथ आमना सामना हुआ, कभी बातचीत करने का मौका मिला, राहुल जी से, नहीं ऐसा तो मतलब किसी मौके की जूरुद नहीं है, क्योंकि हम अब उनों को बच्च्पन से दे अब ये जो फैमिली है, इसने जो थोपा हुआ है, ये इस ने इस ने नेपोटिसम और डाइनसिटी से के जंजीरों से हम बाहर निकले और इसका मैने हमेशा से ही वहिशकार किया चाहें, मैं फिल्म इंडस्ट्री में नहीं हुचाहें, आप बेटर की बात कर रही हैं, राह रजनसि में बहुत अच्छे से देखेंगे, कि ये जो फैमिली है, इसने कैसे इस देश को जो है, अपनी एक नीजी संपत्ती समझा है, हमेशा, और जितना डामेज इस फैमिली ने इस देश को किया है, ये हमारे देश का जो सवभिमान है, ये अभी तक भी पूरा नहीं ज यह जी लेकिन क्या आपको लगता है कि मैं इसलिए बात बोल रहा हूं कि आपने बोला कि बड़ा पपू दिली में है छोटा पपू हिमाचल में है मंदी में आपने जिक्र किया लेकिन अब जो राहूल गांधी के रणनीतिकार हैं सैम पितो दा वो कहते है राहूल पपू नह संगर्ष पर अपने बलबूते पर उपराया होता है उनका जो उनके जो तौर तरीके होता है वो पूरी दुनिया को दिखते हैं चाहे वो हमारे प्रदान मंतर नहेंद्र मोडी जी हो या गटकरी जी हो या जो जो ह। अमिश्या जी हो जो एक सेल्फ मेड लीडर होते हैं ल यहां पर चाये एक फिल्म इंडस्ट्री में हिए बस यह लोग जो है वो इनके त्ल्या'm भajane वालें एक टीपिकल डस लोग वही साम P 되지ल्ड ज़ dużoग को जो हैं कि ट्रॉदी कि ताल्लिया है दश्य ज़ कि घुं के घुमते हैं इतने पड़े लिखे हैं थे पाटी आप आप से जाना है क्या रहूल-गांधी थोड़े धीमान है जवाब चाहिए और एक पूछना चाहते हूं हो डोच अधे नेता तो है रही जी मन थोड़े थोड़े सब्सक्राश का बद नो ने अब देखेए आप बस हो गया है अगला क्या केजरिवाल जी आपको ठीक लगते हैं, Aarvind Kejriwal अभी उन्हें इस्थिफा देने की पेषकरष कर दीए Aarvind Kejriwal आपको ठीक लगते हैं मेरे ठीक लगने अलगने से क्या होगा, जो दिल्ली की जनता है, उनको जो है, वो डिसाइड करना है, किस तरह के लोग जो है, हमारी दिल्ली को जो है, वो खोखला कर रहे हैं, बेजान कर रहे हैं, तो उस हिसाब से वो लोग अपना डिसाइड करेंगे, दिल्ली की जनता को य इसको लेकर एक अंदूलन भी हुआ है, आप मंडी की सांसद हैं, आप हिमाचल से आती हैं, क्या कहना चाहती हैं, बहुत सी बाते हो रही हैं, बहुत सी बयानबाजी हो रही हैं, आप क्या कहना चाहती हैं? देखे, हम यहां से इस स्टेज से जो है, किसी भी चीज के बारे में जब भी एक अपना जस सिर्फ बियान देते है न, इस वेरी इंपॉर्टेंट कि जो वहां के लोकल हैं, उनकी जो उनकी जो स्थिती है, उसको हम कंसीडर करे तो अभी इस वक्त में जो हम हिमाचल के लोग ह वो सबसे ज़ादा जो illegal infiltration है refugees की और वो भारतिय नहीं है वो बाहर से आते हैं वो नाम बदल कर आते हैं वो नाम बदल कर अपने उनके आधार कार्ट जो है वो fake होते हैं उनको वहाँ पर जमाया जा रहा है और सबसे ज़ादा हैरान करने देने वाली बात यह है कि वो किसी भी चीज का rent पे लेने के लिए या किसी भी चीज को ना दुगनी कीमत देते हैं उनके पास इतने पैसे की जो है परबंद होता है या उनको support होती है इसी तरह से जो है illegal चाहे वो बख्व की land हो चाहे कुछ भी हो तो कोई हिमाचल में आईए आप हिमाचल में आपका स्वागत है अगर आप वहां पे किसी भी तरीके से कुछ भी business करना चाहते है रहना चाहते हैं आपका पूरे विश्व के लोगों का हिमाचल में स्वागत है लेकिन अगर illegal लोगों से illegal infiltration से अगर हिमाचल के लोगों को problem है और अवयध बिल्डिंग मस्चिते क्यों, तो पीजने महें भी अवयध बिल्डिंग बनी है, उनसे हुमाचल के लोगों को अगर प्रॉब्लम है, तो मुझे तो नहीं लगता है कि यह कोई प्रॉब्लम है, यह यह जायस चीज है, उनका हक बنتा है कि वह उस चीज को जो है प् देखें यह जो है ना इस तरह के मामले जो है अभी आप जैसे आप जानते हैं कि इतनी सारी मुफ्त की चीजे प्रॉमिस करकर के करकर के हिमाचल is right now in financial emergency अगर आप देखें उस चीजों को distract करने के लिए यह कहीं तरह के हत्कंडे जो है वो कॉंग्रेस की सरकार अपना रही है लेकिन उनके पास essentially the matter of fact is कि जैसे डेली कोलाप्स हुआ जैसे यहां पे जहां पे भी कॉंग्रेस किया कोई दूसरी यह जो सरकार मिली जूली जो बनी रहती हैं वहां पे जो system है अगर आप देखें पूरी तरह से corrupt होके वो crash हो जाता है पूरी तरीके से आज वहां पे इन इन पर्सेंट जो हैं उन लोगों की जो जो सालरी जो मुफ्त के बचारे बूली चुके हैं वह दो उनको कbhi मिले ही जो तो तनखाए नहीं मिली है वह झाले है जो शके लिए अचान अब कि थार तो लेकिता है को तो सवाल पूछते हैं लगाता है पर हीमाचल की सरकार है इस वक्त ऐसे हमाचली एट से कि बहुत ही जादा चिंता जनक है जी मेरा अगला सवाल है आप से कि आप आप क्योंकि पॉलिटिक्स में हैं सांसद हैं तो फिल्मे करने का उतना समय आपको मिल पाएगा उतनी फिल्मे कर पाएंगी अब फिल्मे मेरी पहले आ तो जाएं फिर में करूं नहीं तो करते रहने से क्या फाइदा जो कभी फिल्म आई ना थेटर ते कि अपुछे तो आ रही है आप प्रिंज ग्रूप्स हैं उनकी दृष्टी से ना देखें ये फिल्म जो है एक बड़ी ही ऑथेंटिक फिल्म है और हमें सेंसर से जो एक गावर्मेंट बॉड़ी है उससे सर्टिफिकेट मिला हुआ है और कुछ फिरिंज ग्रूप्स अगर किसी को भढ़का भी रहे हैं वो मतलब ये फिरिंज ग्रूप्स बॉलिवूड के हैं या बॉलिवूड के बाहर के हैं कहीं न कहीं तो इनको चाहे वो उपोजिशन हो उन्होंने इंस्टिकेट किया हुआ है या कुछ चुनावी महौल में भी जो है इन लोगों ने कुछ जादा ही भढ़कीला करके लोगों को जनता को जो है गलत मैसिच ते कि अब आप जानते हैं कि जिनको भढ़काया जाता है वो सोशल मीडिया पर उनको अपनी लांग्विज में या अपने लोकल डालेक्ट में जो वो मैसिज दे रहे हैं वो मासूम लोग तो वही मैसिज ले रहे हैं तो आई तिक कही ना कही उन्हें भड़काया जा रहा है मेरे खिलाफ, and I think this is unjust. एक सवाल और वो ये है कि कर प्रदानमंत्री मोदी का जनम दिन है, तो आप उनको कैसे विश्च करना चाहेंगे? प्रदानमंत्री जो है हमारे देश के लिए एक, I would say के, not just a ray of hope, but he is a full-blown blazing sun that we have. and it is our fortune that we have him, or a wise man told me that, and I totally believe that it is true, a wise man told me that if we as a nation, we don't make it in his time, we do not deserve to make it. Happy birthday Prime Minister. आप मेंबर आप पार्लिमेंट है, क्योंकि काफी लोग जानना चाहते हैं कि अब आप लाइफ में क्या आगे बढ़ेंगी, क्या आप भी एक फैमिली यानि शादी करेंगी? I definitely want to get married. और इसी MP टर्म में होगी ये शादी? अप पुली, उसके बाद तो करने का फाइदा इनी है तो कब उमीद कर सकते हैं? आप मेरे फिल्म रिलीस क्राइए पहले, फिर आगले सब्सक्राइब में आपको बताऊंगी. तो मेरे अगर हाथ में होता तो मैं तो कली करा देता, लेकिन ये सब तो… अगर मुझे मेडिया का सपोर्ट मिला होता, तो भी इतनी बात आगे नहीं बढ़ती, ये एक छोटी सी चीज से शुरू करके के, ये ये अगेंस्ट सीख, ऐसे करके शुरू हुआ लेकि मुझे अपने सवाल को कैसे बदला, पूरी नेता बन गई है अब आपको मानना पड अगरा ही है, बजरंग पुनी और विनेश होगाट के बीच में राहूल गांदी, क्या कहना चाहती हैं आप? वही है कि इनकी पॉलिटिक्स, इनकी जो पॉलिटिक्स है, that is, you know, I personally feel के, the nation can see through this kind of dirty politics, लेकिन, having said that, के जबी जो लोग उपोजिशन के लिए बोलते हैं, they get a lot of appreciation from the media, from the so-called, the system, the lobby and everybody, लेकिन अगर हम कहीं support करते राष्ट्रवादी, पार्टी को, या जो खर, आप तो मैं पॉलिटिक्स में हूँ, लेकिन उससे पहले, तो पुरी तलवारे हमारे ले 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 जाती तो तो this is very unfair, I don't mind that they are supporting Congress, लेकिन at the same time, for them to behave like we are apolitical, we are apolitical, I think that is a bit questionable. अगली तस्वीर देख लेते हैं, किस की आरी है? Jaya Bachchan जी, क्या कहना चाहते हैं आप? Jaya Bachchan जी हमारी एक बहुत ही या शश्वी पर ये एक अभिनेत्री है हमारी फिल्म इंडस्ट्री की and honestly she is known for her short temper but at the same time I would like to give her the acknowledgement and due credit that in those times, आप सो सकते हैं, वो क्या जमाना था 70s का, जहां पर महिलाओं को एक शरीर उनका भुनाना, एक लाइटिंग मे और यसाब उस ताइम पर उन्होंने गुड़ी जैसी फिल्मे करी, उन्होंने एक महिलाओं को लेके एक शश्शक्तिकरन का मैसेज दिया और उसके बाद आज भी जब मैं जब मैं फिल्मे जाती हूं, तो हमेशा मुझे कहा जाता है, ये तो नचनिया है, ये तो नाचने वाली है, ये तो कोठे वाली है, ये तो ये है, ये तो वो है, तो खेर, अब जो हमारी पीछे से जो हमारे फिल्म इंडेस्ट्री के पूर्वो जो ने हमें तो हमें आगे आने वाली पीडी को विनारस्त देंगे, वो भी आसे जाना जाएंगे, कि यह क्यों नहीं, यह महिला भी एक कलाकार है, तो उन में से मैं कहूंगी, कि Jaya Bachchan ji has been one of those rare actresses who has brought dignity to her craft, जी, लेकिन इनोंने कहाता कि जिस थाली में खाते हो उसी में छेद करते हो जब रवी किशन ने ड्रग्स का मुद्दा उठाया था, तब आपने भी कमेंट दिया था, कही किया था, तब आपने भी कमेंट दिया था, कही किया था, तो मेरा यह बाना ह कि हमारे बुजूर्ग हैं, अगर हमें कोई एक बात इनोंने बोल दी तो हमारे कोई फूल नहीं जड़ गए, जी, अगली फोटो देखते हैं किसकी आ रही है, क्या है, अब ये इसकी उपर आप क्या कहना चाहती है, यार ये मेरे को एक्टर रह चुके है, और मुझे इतनी सफाई जो मेरे और चिराग की फोटो को लेके देनी पड़ती है, हर चगा चाहती है, तो अभी सच में लगता है कि कुछ है क्या, हमें भी आसा लगता है कि कुछ है क्या, नहीं मैंने तो कुछ पूचा है, नहीं मैंने तो कुछ पूचा है, नहीं मैंने तो कुछ पूचा ह यह मैंटर कर दिया पुरा, यह यह वह बुट फ्रेंड और हम लोग ने पहले एक फिल्म है, उन्होंने एक्टिंग भी की है यह से पहले, तो और अब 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 अबर अब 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 अबर अब वह बहुत हो गए मतलब इसलिये मैं बोल रहा हूं। आप लोगों की महर्मानी है और तो क्या करें जी चलिए अगली तस्वीर देखते हैं किसकी आ रही है अब इन दोनों में से बहतर कौन है आयुश्मार खुराना और दलजीत में से अब आप देख लीजिए इन में से जो भी राष्ट्रवादी है वो मेरा फेवरेट है वो देश द्रो ही है इस देश के टुकड़े चाहता है तो उसके लिए पर एक को टो पसंद करी एन दोनों में से micro मेरे रुप मेरे स्ली तीर बाद में यह लोग क्रते हैं किसी एक गूप में आने के लिए जो है जो है मेरा तो यह माना आपको मेरा सहारा लेके मुझे ही नीचा दिखा के या मेरे बारे में मीडिया में कुछ गंद बोल किया मुझे लडाई करके यह आप उनके फेवरेट बन सकते हो ऐसी फ्रेंडशिप कभी नहीं टिके की आप फ्रेंडशिप अपने दम पे करिये मुझे यूज कर के मत कर बॉलीवुड में असेंशली जो है आप जो है वें यू अर इन इंडिविजुल ना जिसकी कुछ जादा जर्शिप्टिंग इंडिविजुल अगर आपको ड्रग्स की आदत है वो लट है आपकी वो एक आपकी मजबूरी है तो आपको ग्रूप में रहना पड़ेगा न करेंगे कैसे करेंगे कहां से स्प्लाई होगी गुरूप चाहिए ना आपको ठीक है अगर आपको और कोई लटे है उसके लिए आपको गुरूप चाहिए अब आपका जो है इस तरह से आपका जो फॉमेट है कि पीपल कैं सी कि यूर नौ टैलिंटीड और यूर यू आपको कौन से ग्रूप में जाना है क्वेश्चन मुझे तो किसी ग्रूप में निजाना मेरा ने तो आप क्यू पुछ रहे हूँ अगली वोटो देखते ते किसकी आ रही है और क्या पॉइंट है पीम बहतर कौन है इंद्रा जी अप प्रधान मंत्री जो सूरज की तरह च मैंने सवाल पूचा हाँ तो उनकी मैं किर्दार निभा रही हूं लेकिन उनके एक एक जो उनका जो करियर है उस पर जो इतना बड़ा धबा जो लगा हूँ है इमर्जंसी का जो नोंने इतनी बड़ी गल्ती कर दी जो लाइफ में वो आई तिंक कही ना कहीं उसने सारे उन चार्ज उन पर नहीं है कोई इस तरह की कोई भी कितने इनके टाइम में हर जगा जो है प्रेजिडेंट रूल प्रेजिडेंट रुजटपट सरकारे रद किया कर दी जाती थी टेगो एक भी दाग उनके चरितर पे नहीं है इसलिए तो उनको मर्यादपुर शोत्तम कहते है जी चलिए आखरी आखरी सवाल नई जनरेशन की अक्रिस में से आपको सारा अलिखान जानवी कपूर अनन्या पांडे इन तीनों में से कोई पसंद है आपको लगता जिसका ब्राइट फ्यूचर है नहीं तो आपने इन ही के नाम क्यों लिया और को बेटिये निए वहां प आपकी फेवरेट कौन इन में से मेरी तो तंगना रानौत है फेवरेट अब बताईए यह फिर भी एक अनन्या पांडे बहतर लगती हैं आपको यार देखो असेंशली असेंशली वो भी किसी के बच्चे हैं हम लोग यह नहीं कह रहे हैं कि उनको वो करो बड़ हमें इस त आपने तमाम सवालों के जवाब दिये लेकिन यह अनन्या पांडे और सारा अलिखान पर आपकुछ बोलना नहीं चाहती है मैं नहीं बोलना चाहती बट मैं ऐसा चाहती हूं कि हमारी जो फिल्म इंडस्ट्री है उसमें जो आर्ट का जो स्टेंडर्ड है वो दीरे दीरे इ गिरते ही जा रहे हैं तो मैं चाहती हूं कि कला को सर्वो परी रखें यह बहुत अची बात आपने बोली कि कला सबसे उपर है कला सर्वो परी रहनी चाहिए और जैसे हमारी कलाकार एक्ट्रसीज हुई है चाहे वो मैं तो कुछ के नाम लोगी तो इर्फान खान साब हो हमारी जो एक्ट्रसीज है उनमें मीना कुमारी जी या उसके साथ ही आइतिंग बाइदा रहमान जी बहुत श्रीदेवी जी उनकी कॉमिक टाइमिंग बहुत अच्छे अच्छे कलाकार हुए है और हमारा जो स्टैंडर्ड है वो फिल्म इंडस्ट्री का दिन बदिन गिरत खाल दो कोई खतरा निए क्योंकि राहुल जी को अक्सर लगता है कि लोगतां समाप कर देंगे मोडी जी बोलते रहते हैं देखिए हमारी जो सरकार है उसका जो जो स्लोगन है सब का साथ सब का विकास, Nation First, तो इस तरह के स्लोगन के साथ इस तरह की जो हमारी जो सोच है उस हाथिस्थान पे है तो कहां हम किस आज हमारी नेता जो क्यों सबसे जादा लोक्रीय के आज हम उन्स दौर पे आज हमें जो विंग जो है निरेंद्रमोधी जीने दिया तो बोलने वाले जीने जलन होती तोो बोलेंगे ही लेकिन अगर किसी को खत्रा है यहां पे इस देश में आज तो वह है प्लश्टा चारीयों को खत्रा है और उनको खत्रा रहेगा आपकी मदर आपको बोलते हैं इतना पंगा शाहिनत को फशा डेतीों में अपको सब्राइब कर नहीं अपको बहुत हैं मदर बस कुछ देव के लिए आप मंच पर और बनी रहें और अनुरोद करूंगी न्यूज एट इन इंडिया और हिंदी डिजिटल के एडिटर जोती कमल जी से वो मंच पर आएं और हमारी खास मेहमाद का धन्यवाद दे कि अकुछ भूएं ओब है युछ आव और अनुरोद कर दो ।